आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से केजे क्लासिस के यूटूब चैनल पर थमनेल आपने बिल्कुल सही पड़ा इस महीने की जो जीस्ट्र 3B है ना ये बहुत जादा इंपोर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर ना कन्फ्यूजन बहुत है मैं आपको डारेक्ट दिखाता हूं क्या कन्फ्यूजन है हम बात करें अगस्त की 3B की जब हम स्क्रीभी फाइल करने जाते हैं जुक्री इसकी ऐबल के अंदर एक बहुत बड़ाव किया गया है और ये टेबल क्या कहती है इसमें ITC कैसे डलेगा ये सारी चीजों को समझना है अगर आपने हमारी पुरानी वीडियो देखी होंगी तो उसमें हमने आपको बता दिया था कि टेबल नंबर 3.1.1 को कैसे फाइल करना है और जो हमारे गूगल राइ, पेंड राइ मेंबर्स है उन्हें हमने पूरी रिकोर्डिंग करके भेज दी थी आपको अमारी रिकोर्डिंग कैसी लगी ist ard", हमने कमेंट बोक्स मेंес लिए मारे हम बात कर रहे हैं कि बहुत का इसी कि टेबल में चैंज होते हैं चली की टेवल क्लिक जैसे हैं म़िस की टेबल रहे है तो इस उपर वाला कोलंड है एक जो है यह सेमहलागग संग live इस dor ऑफ्र 협 ध्यान से समझना है कि all other ITC के अंदर वो सारा ITC आ गया होगा जो 2B के हिसाफ से आप eligible करते हो अब इसमें से आपको अपनी knowledge लगाकर खुद यह decide करना है कि इसमें से कौन सा ऐसा ITC है जो block ITC है मतलब कि जो section 175 में block है अगर आपको लगता है कि एक लाग 65,000 में से 10,000 का ITC ऐसा है कि जो block ITC है आपको उसे B के अंदर दिखाना है B1 के अंदर reverse में दिखाना है जैसे ही आप उसे B1 में reverse में दिखाओगे 15,000 को तो उसके बाद आप net ITC क्लेम कर पाओगे जैसे हमने आपर 5000 डाल दिया तो एक लाग 60,000 सर इसके अंदर और कौन सा ITC दिखाना है एक हमारा rule 38 का ITC होता है rule 38 किसके applicable होता है banking company पर applicable होता है कि banking company को 50% ITC मिलता है तो अगर आपका ऐसा भी कोई ITC यह banking कोई company है तो उसे जो अपना 50% ITC लेफ्स करना है वह यहां पर लेफ्स करना है यह सारी चीजे हम अपने full course के अंदर कराते हैं तो अगर किसी ने अभी तक हमारा full course नहीं लिया है तो हमारा full course जोइन कर ले full course की जो हमारी fees होती है वह बहुत ही nominal fees है अगर आप देखोगे तो हमारा जो software है ठीक है न हमारा जो एप है उस पर भी हमारा full course डला हुआ है आप वहां से हमारा वह course access कर सकते हैं सर कैसे कर सकते हैं वह course access आप यहां पर जाओगे play store पर तो play store पर KJ classes डालोगे तो आपको यहां पर different different course मिल जाएंगे तो आप हमारा पूरा courses यहां से देख सकते हो छोटे छोटे courses भी देख सकते हो तो हम बात कर रहे थे कि rule 38 का ITC यहां पर reverse करना है और 17.5 की ITC को भी यहां पर reverse करना है और दो तरीके का ITC और reverse करना है rule 42 और 43 का rule 42 और 43 किस चीज की बात करता है अगर आप exempt और taxable goods में deal करते हो ठीक है ना या आपने कोई ऐसा ITC लिया है जो आपने other than business purpose में use किया है जैसे अगर मैं बात करूँ कि हमारा मालनो magazine का product है magazine आप सब लोगों को मिली गई होगी इस बार सोड़ी सी delay हो गई थी ठीक है ना लेकिन magazine आप बताना कैसी लगी तो जैसे हमारा magazine का product है वो exempt है और हमारा जो google drive pen drive हो taxable है तो अगर हम कोई भी input service लेते हैं जो हम exempt और taxable दोनो तो हमारे को यहाँ पर ITC reverse करना होता है तो अगर आपका इन चार में से किसी भी condition में ITC reversal है वो आप B1 में दिखाऊगे लेकिन इसके अलावा भी बहुत चीज़े होती ITC reverse करनेगी जैसे कि rule 37 में ITC reverse करना sir rule 37 में ITC reverse क्या होता है rule 37 में ITC reverse यह होता है कि अगर आपने अपने creditors को 180 दिन के अंदर payment नहीं करा तो आपको वो ITC reverse करना होता है with interest तो अगर आपका rule 37 का ITC reversal है तो आप उसे B2 में दिखाऊगे ना कि B1 में तो यहाँ पर others के अंदर वो ITC आता है जो उपर वाले में नहीं आया या जैसे मालो आपको लेना था 1,65,000 का ITC गलती से आपने 16,000,000 का ले लिया तो अगर आपने ऐसा कोई access ITC लिया हुआ है तो आप ITC reverse में दिखाऊगे इसके बाद हमारा net ITC available आ जाएगा जो हमारे credit leisure में जाएगा इसके बाद जो D detail है confusing detail है D वाली detail यह क्या कहता है कि अगर ऐसा हो सकता है कि तुमने कोई ITC reverse कर दिया हो और बाद में उसे reclaim करना हो जैसे अगर मैं बात करूँ मैं बात करूँ रूल 37 के ITC गी रूल 37 क्या कहता है कि अगर आपने 180 सी दिन के अंदर अपने creator को payment नहीं करा तो आप पहले तो ITC reverse कर देना जब आप उसे payment कर दोगे तब आप उसे reclaim कर लेना तो अगर आप वो ITC reclaim करते हो तो आपको दिखाना उसे all other ITC में ही है लेकिन यह जो D part है यह calculation part नहीं है D part is only information part तो D part के अंदर भी आपको एक बार दिखाना है तो यहाँ पर क्या लिखावाए D1 में ITC reclaim which was reverse under table 4B2 in earlier tax period यहाँ पर दिखाने मातर से वो reclaim नहीं हो जाएगा reclaim करने के लिए तो आपको all other ITC में डालना ही पड़ेगा लेकिन अगर आपको यह ऐसा ITC claim करते हो reclaim करते हो जो आपने पहले reverse कर दिया था तो आपको यहाँ पर information part में डालना पड़ेगा मैं इसे information part क्यों कह रहा हूँ कि जैसे आप यहाँ पर कोई भी figure डालते हो तो वो सिर्फ information के लिए होती है वो कभी भी calculation part नहीं बनती इस चीज़ को आपको समझना है तो यह वाला जो part है यह हमारा information part है यह आपको clear हो गया होगा इसके बाद यह जो D2 है यह इससे भी जाद confusing है सर इसमें क्या confusing है इसमें यह समझना इसमें confusion इस बात का है कि भाई यहाँ पर देखो जैसे मैंने D के अंदर कोई figure डाली मेरे ITC पर कोई impact नहीं आया मेरे credit ledger में वही ITC जाएगा जो यहाँ पर C में आ रहा है लेकिन D part क्या है श्रिफ information part है और यह D2 इससे भी confusing part है यह कहता है कि जैसे ही आप अपना 2 भी देखोगे तो उसमें 2 table आती है एक ITC eligible आता है और मैं दिल्ली में हूँ महाराष्ट्रा से कोई समान खरीदा तो महाराष्ट्रा वाले को place of supply दिल्ली डालना था लेकिन गलती से उसने UP डाल दिया मतलब कि जिस state में हूँ वह इस state का place of supply नहीं डाला तो यहां पर हम उसे बोल देते हैं ITC restricted due to POS rule महला place of supply rules कि अगर जो व्यक्ति ITC claim कर रहा है अगर POS में उसकी state का नहीं डलेगा तो वह ITC restricted हो जाएगा तो आपको ऐसा ITC 2B में देखना है और यहां पर स्रिफ दिखाना है यह कोई calculation का पार्ट नहीं होगा उस ITC को ना ही उपर claim करना है क्योंकि वह eligible ITC तो ही नहीं जो से आप उपर claim करोगे तो उसे स्रिफ और स्रिफ information पार्ट में दिखाना है इसके अलावा लिखता है इनिलिजिबल ITC अंडर section 16-4 आप comment box में लिखकर बताना यह गलत लिखा या सही मेरे इसाफसे यहां पर यह गलत लिखा है क्यों गलत लिखा है कि यह section 16-4 मुझे recipient के अंगल से पढ़ना है यह supplier के अंगल से पढ़ना है तो अभी सितंबर का ही ITC मानेंगे तो आपको सितंबर की 3B में सारा ITC ले लेना है लेकिन अगर आप सितंबर के बाद कोई ITC लेते हो तो हम उसे बोलते हैं कि 16-4 की वज़े से वो ITC इनिलिजिबल हो गया लेकिन यहां पर कैसे दिखाएंगे ITC तो इस बात को ज़रा समझ यहां पर यह जो 16-4 है यह रिसीपेंट पर नहीं लगा रहे हैं यह लगा रहे हैं सप्लायर पर मैं आपको एक एक अग्जांपल से समझाता हूँ let's suppose करो मैंने मार्च के अंदर मैंने मार्च के अंदर रामलाल से एक लाख रुपे के गुट्स करी दे लेकिन मार्च के अंदर रामलाल ने अपनी GSTR-1 नहीं फाइल करी ना ही वो मेरे 2A के अंदर आया ना ही वो मेरे 2B के अंदर आया तो मैं उस ITC को नहीं ले रहा अब दिसम्बर में फील करी 2022 में पारली बात तो रामलाल पाइल ही मैं नहीं कर देना चाहिए था वो इन्वोई दैंद लेकिन अगर रामलाल दिसम्बर में वह फाइल करता है तो और अगलरे के संबर में और किसके अंदर इनिलिजिवल इटी सी विज़े से वा है क्योंकि रामलाल मने उसे लेट ऐ ineंवर टो यहां पर उसकी जो वार्टिंग है प्रमीच एज नहीं डालनी जाहिए थी क्योंकि 16-4 तो recipient के इसाफ से होता है recipient को मना किया जाता है कि आप ITC claim नहीं कर सकते ठीक है ना तो यहाँ पर इसके अंदर थोड़ा सा इन्होंने confusion डाली है इसके अंदर यहाँ पर थोड़ी सी clarity आनी थी बागी आप मुझे comment box में लिखकर बताना क्या आपको इसके अलावा 3.1.1 table आप आपको टेच नहीं करनी है आपको टेच तभी करनी है जब आप e-commerce operator के थुरू माल बेचते हो कौन से e-commerce operator सारे e-commerce operator नहीं जो section 95 के अंदर आते है 95 के अंदर service वाले आते फिलिपकाट एमेजन नहीं आता ठीक है 95 के अंदर कौन सा आता जमेटो वगेरा वाले आते हैं make my trip आ हम अपनी full pen drive classes में यह बताते हैं कि क्या होता है 95 क्या सारी चीजे होती है यह हम अपनी magazine के थुरू भी आप लोगों को समय समय पे बताते रहते हैं और जो हमारा full pen drive course है हम उसमें भी यह सारी चीजे आपको बताते रहते हैं तो आशा करता हूँ यह video आपको अच्छी लगी होगी अगर video अच्छी लगी है तो जादे से जादा लोगों तक share कर दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे app पर visit नहीं किया है एक बार app पर visit करें हमारी website पर visit करें और इन courses को जल्दी से जल्दी लेकर अपनी knowledge को बढ़ा ले इस video को देखने के लिए आपका दिल से धन जल्दी